Pakistan की वित्तीय हालत और capacity charges की त्रासदी, 130 अरब डॉलर के कर्ज और पैंसठ अरब डॉलर की अदायगी। नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे एक ऐसी कहानी की जो न सिर्फ Pakistan की वित्तीय स्थिति को प्रभावित कर रही है, बल्कि इसका असर पूरी अर्थव्यवस्था पर पड़ रहा है। Pakistan की आर्थिक त्रासदी का एक बड़ा हिस्सा capacity charges से जुड़ा हुआ है। ये वही मुद्दा है जो Pakistan के लिए एक गंभीर चुनौती बन चुका है और इसका हल निकाला जाना जरूरी है। तो चलिए जानते हैं कि ये capacity charges क्या हैं और Pakistan को इससे क्यों जूझना पड़ रहा है। capacity charges का मतलब और Pakistan के लिए उसका असर। Pakistan में बिजली सप्लाई के मामले में एक गंभीर समस्या उत्पन्न हो चुकी है, जिसे हम capacity charges के नाम से जानते हैं। दरअसल Pakistan के पास कई पावर कंपनियां हैं जो बिजली तो सप्लाई नहीं करती, लेकिन फिर भी Pakistan इन कंपनियों को पैसे देती है। इन पैसे को capacity charges कहते हैं, जो अब तक पैंसठ अरब डॉलर तक पहुंच चुके हैं। ये चार्जेस Pakistan की बाहरी कर्ज के हिस्से में शामिल हैं, जिसका कुल आकार 130 अरब डॉलर है। अगर Pakistan को इन पैंसठ अरब डॉलर की अदायगी न करनी होती तो Pakistan की आर्थिक स्थिति कहीं बेहतर होती। capacity charges के कारण Pakistan की वित्तीय समस्याएं। अब अगर इस पैंसठ अरब डॉलर को निकाल दिया जाए तो Pakistan का बाहरी कर्ज सिर्फ पैंसठ अरब डॉलर बचता, जो कि अपेक्षाकृत कम होता। लेकिन जब Pakistan को ये पैसे देने पड़ते हैं तो उसे बाकी के कर्ज चुकाने में भी दिक्कत होती है। यही कारण है कि Pakistan की सरकार को अब एक नई नीति अपनाने की सख्त जरूरत है। Pakistan का समग्र आर्थिक दबाव बढ़ चुका है और इसका हल जल्द से जल्द निकाला जाना चाहिए। क्यों नहीं काम आया पब्लिक प्राइवेट साझेदारी का मॉडल? अब Pakistan की सरकार के पास एक समाधान था, वह था पब्लिक प्राइवेट साझेदारी का मॉडल। इस मॉडल में सरकारी कंपनियां उन पावर कंपनियों को खरीद सकती थीं जो बिजली सप्लाई नहीं कर रही थीं, लेकिन फिर भी उन्हें capacity charges मिल रहे थे। लेकिन यह मॉडल भी अब तक कामयाब नहीं हो पाया है। इसके कारण भी कई हैं और एक बड़ा कारण यह है कि Pakistan की सरकारी कंपनियों की हालत इतनी खराब हो चुकी है कि उन्हें कोई खरीदने को तैयार नहीं है। पिया की विफलता और सरकारी कंपनियों की बिक्री। आपने देखा होगा कि Pakistan इंटरनेशनल एयरलाइंस पिया को बेचने की कोशिश भी नाकाम हो चुकी है। इसका कारण यह था कि पिया के जहाज और अन्य संसाधन बेहद खराब हालत में थे और प्राइवेट कंपनियां इन्हें खरीदने के लिए तैयार नहीं थीं। यही समस्या बाकी सरकारी कंपनियों के साथ भी है।
जब तक इन कंपनियों की हालत नहीं सुधरी, तब तक इन्हें बेचने का कोई फायदा नहीं होगा। इसका मतलब है कि Pakistan के पास अब कोई रास्ता नहीं बचा है। कर्जा, capacity charges और सरकार की नाकाम कोशिशें। Pakistan को 130 अरब डॉलर का कर्जा चुकाना है, जिसमें से पैंसठ अरब डॉलर सिर्फ capacity charges में चले गए हैं। अगर Pakistan के पास इन चार्जेस का बोझ न होता तो शायद वह अपनी वित्तीय स्थिति को बेहतर बना सकता था। हालांकि सरकार ने कई बार इस मुद्दे का हल निकालने की कोशिश की, लेकिन हर बार यह कोशिश नाकाम रही। यही कारण है कि Pakistan को अब अपनी आर्थिक नीति में बदलाव करना होगा और एक नई दिशा की ओर बढ़ना होगा। सरकारी कंपनियों को सुधारने और बेचने का समाधान। अब Pakistan के पास एक और रास्ता था, वह था सरकारी कंपनियों को सुधार कर बेचना और उनके द्वारा प्राप्त पैसे से उन पावर कंपनियों को खरीदना जो Pakistan को बिजली नहीं देती। लेकिन यहां भी एक बड़ा रुकावट आ रही है। सरकारी कंपनियों को ठीक करके बेचना भी एक चुनौती बन चुकी है, क्योंकि इन कंपनियों की हालत इतनी खराब हो चुकी है कि उन्हें बेचना किसी भी खरीदार के लिए फायदेमंद नहीं होगा। कर्जा और बढ़ते सूद के साथ Pakistan का भविष्य। Pakistan की स्थिति यह है कि वह अपने कर्ज का भुगतान कर रहा है, लेकिन इसके बावजूद कर्ज और सूद की राशि लगातार बढ़ रही है। इस पूरे मसले को सुलझाने के लिए Pakistan को अपनी आर्थिक नीतियों में भारी बदलाव करना होगा। अगर Pakistan ने अपनी नीति में सुधार नहीं किया तो यह स्थिति और भी बिगड़ सकती है। एक नई आर्थिक नीति की आवश्यकता। अब Pakistan को अपनी आर्थिक नीति में बदलाव करना होगा। इसके लिए एक नई रणनीति अपनानी होगी, जिसमें हर कुछ महीने बाद मिनी बजट लाए जाएं और टैक्स बढ़ाए जाएं। इससे Pakistan को कुछ राहत मिल सकती है, लेकिन इसका मतलब यह भी है कि Pakistan को अपनी वित्तीय स्थिति को सुधारने के लिए एक ठोस कदम उठाना होगा। निष्कर्ष। Pakistan एक ऐसी स्थिति में फंसा हुआ है जहां से निकलना बेहद मुश्किल हो चुका है। 130 अरब डॉलर का कर्ज और पैंसठ अरब डॉलर का capacity charges का बोझ Pakistan की अर्थव्यवस्था के लिए एक गंभीर संकट बन चुका है। इसका हल निकालने के लिए Pakistan को अपनी सरकार की कंपनियों को सुधार कर बेचने की नीति को अपनाना होगा, लेकिन इसमें भी कई चुनौतियां हैं। अगर Pakistan ने जल्द से जल्द अपनी आर्थिक नीतियों में बदलाव नहीं किया तो यह स्थिति और भी गंभीर हो सकती है।